नमस्कार दोस्तो आज आपके लिए लेकर आए हैं बीना मेकप के सुन्दर कैसे दीखें बीना मेकप किये आप कैसे सुन्दर दीख सकते हैं इसके बारे मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बलाइकर प्रेस करें ताकि अगले वीडियो को लुनिफिकेशन आपको मिलते रहेगा बीना मेकप के सुन्दर कैसे दीखें? लड़के हूँ या फिर लड़कियां खुब्सूरत और सुन्दर चेहरा सभी को पसंद होता है चेहरे को सुन्दर और खुब्सूरत बनाने के लिए कुछ लोग खास कर महिलाएं बहुत ज्यादा मेकप कर इस्तमाल करती हैं बहुत ज्यादा ही मेकप का इस्तमाल करती हैं, मेकप के साहरे कुछ समय के लिए चेहरे की खुबसूरती को जरूर बढ़ा जा सकता है, यदि आप मेकप करते हैं तो आपने खुबसूरती को बढ़ा सकते हैं, लेकिन लगतार मेकप के ज्यादा इस्तमाल से धीरे धीरे चेहर कि के सब compromise जो जो रहन इंदि जो रंगत फिकी पढ़ जाती है इसीा तो यदि आप चाहते हैं कि बीज़ा मेक अगर हम किसमाट दुखें के सब से पहले खूप पार प्डीए के saja poskine में पानी पीने से सरीर और तोचा हाइडरेट रहती है और तोचा को नुक्सान पहुचाने वाले वैसले तत्व सरीर से बाहर निकलते हैं बिसायले जितने भी तॉटवह होते हैं सरीर से, वो बाहर निकल जाते हैं पानी पिने से एक तरीके से पानी सरीर की सафाई करने का काम करता है जिस कारण तऌचा पर चमिक बनी रहती है, चमक जो है हमेसा बना रहेगा और साथ ही किल मुहासे से भी छुटकारा मिलता है जबकि कौम पानी पीने से तोचा उम्र से पहले ही रुखी और बेजान होने लगती है दूसरा क्या है यूग और एक्सेसाइज करें अगर आप बीना मेकप सुन्दर दिखना चाहते हैं तो आपको किसी न किसी परकार किस्तारिक गती विधी या एक्सेसाइज अवस्य करना चाहिए जो भी आपको पसंद हो यूग, डान्स, रॉनिंग, एरोबिक या मर्निंग वाक आप उख कर सकते हैं पूल मिलाकर कहा जाए तो आपको अपने शरीर से पसीना निकालना होगा पसीने के जरिये दूसित पदार्त शरीर से बाहर निकलते हैं जिससे चेहरे का गलो बढ़ता है और शरीर भी फिट रहता है और तंदरूस्त रहता है साथ ही एक्सेसाइज करने से भी शरीर में blood circulation स्वाइड होता है और तनाव भी कम होता है और तो और है चेहरे को सुंदर बनाने में भी लाख प्रोध होता है तनाव और चिंता से दूर है यदि आप चाहते हैं smart दिखना तो आपको तनाव और चिंता से दूर रहना होगा ये सरीर में कई तरह के बीमर्यों को बढ़ावा देने का कार्य करते हैं तनाव का बुरा असर तौचा पर भी दिखने को मिलता है तनाव के कारण तौचा मुर्जाने लगती है और चेहरे का गुलो जो है कौम होने लगता है साथी ज्यादा तनाव लेने से बाल भी कमजोड होकर ज़ड़ने लगते हैं इसलिए अगर आप बीना मेक अप सुंदर कैसे दिखें के बारे में अगर सोच रहे हैं तो आपको जो है तनाव से बिलकुल दूर रहना होगा अच्छी नींद ले सोना सरीर के लिए उतना ही जरूरी है जितना की भोजन है अगर आप अच्छी और प्रयात नींद नहीं लेंगे तो यह आपकी सेहद और एसकिन दोनों के लिए ही हानिका रखो सकता है प्रयात नींद न लेने से आँखों के नीचे डार्क सर्क्लस होने लगते हैं जूरिया बढ़ने लगती है और चेहरा मुर्जाया हुआ जैसे लगने लगता है इसलिए रात को समय पर सोने की कोशिस करें और छोव से आठ घंटा अच्छी से निंद लें। प्रोटीन युक्त भोजन करें प्रोटीन मांस्पेशियों और हडियों के साथ साथ एसकीन के लिए भी बेहत फायदेमन होता है या तौचा की कोशिकाओं के दिर्माड में ब्रीधी करता है और तौचा को लंबे समय तक जमाब बनाए रखने में भी मदद करता है जो लोग प्रयाप्त मातरा में प्रोटीन का सेवन करते हैं उनके चेहरे पर हमेशा चमक बनी रहती है लालिमा देखने को मिलती है साथी प्रोटीन बालों को हेल्थ के लिए भी लवकारी होता है अगर आप बीना मेकप के सुन्दर दिखना चाहते हैं तो आपको प्रयाप्त मातरा म में प्रोटीन युक्त खाना भी खाना होगा जैसे अंडा, चीकेन, मचली, स्प्राउट्स, डाल, बीन, स्पनीर और टोफु प्रोटीन के कुछ अच्छे ये सुरोत हैं भोजर में जरूर सामिल करें बीटामिन सी इविक्त फल खाएं यानि की प्रोटीन की तरह बीटामिन सी भी तोचा नाखून और बालो के लिए बेहत लाबकारी है बीटामिन सी सरीर के विशैले पदार्थों को बाहर निकालने और तोचा को पोसर देने के कार्य करती है जरूरी मातरा में बिटामिन C के सेवन से चेहरे पर कील मुहासे की समस्या नहीं होती डार्क सर्क्रस को दूर होते हैं तोचा पर कसावट आती है डार्क एस्पोर्ट दूर होते हैं मेकप का सहारा नहीं लेना पड़ेगा बीना मेकप कहीं आपको एसकीन ग्लोइंग और सुन्दर दिखने लगेगा चेहरे को धूप से बचाएं चेहरा का ग्लो बढ़ारे के लिए आप कुछ भी खालें कुछ भी पी लें और फिर अपनी असकीन का कितना भी ख्याल रख लें थोड़ी देर की धूप आपकी सारी मेहनत पर पानी फिर सकती है यह ठीक वैसी है जैसे एक किसान साल भर मेहनत करके फसल उगाता है और एक रात नहीं बारिस के उज़ास उचकी सारी मेहनत खराब हो जाता है इसलिए अगर आप बीना मेकप सुन्दर दिखना चाहते हैं तो आपको जो है धूप से भी बचना होगा फास्ट फूड और आईली का सेवन न करें यदि आप चाहते हैं समार्ट दिखना तो फास्ट फूड और आईली फूड एसकीन के लिए बेहदानी कारेक होते हैं इनके ज्यादा सेवन से चेहरे पर फैट बढ़ने लगते हैं साथी पीमपल्स की समस्या भी होने लगती है दरसल फास्ट फूड में पोशक तत्यों की कम्मी के करण ऐसा होता है ये केवल सरीर और तौचा को नुक्षान पहुंचाने का काम करते हैं फास्ट फूड और आईली फूड की वज़ा से के जगा पर आप जो है भोजन में ज्यादा से ज्यारा हरी पतदार सब्जिया शलाद फॉल और फॉलो का रस सामिल कर सकते हैं चीनी का इस्तमाल कम करें चीनी का इस्तमाल जो आप करते हैं बीना मेकप के सुन्दर कैसे दिखें तो अगली जरूर चीजे ऐसी है जो एस्कीन के लिए चीनी कहीं भी फैदे मन नहीं होती है ये केवल एस्कीन को नुक्सान पहुचाने का काम करती है ज्यादा सुगर लेने से तोचा जल्दी बुड़े होने लगती है और तोचा पर मुहा से जाईया जुरिया पढ़ने लगती है अगर आप लंबे समय तक एस्कीन को हल्दी बनाए रखना चाहते हैं तो आज से ही सुगर का सेवन कम कर दें केवल नेचिरल चीजों से ही सुगर लेने की कोशिस करें सुबा की धूप लें जहां दोपहर की तेज धूप एस्कीन के लिए हानिकारक होती है वही बात करें तो सुबा की हल्की धूप एस्कीन के लिए फाइदमन होती है सुबा की हल्की धूप से तोचा को पोशण मिलता है और इसे रक्त संचार भी सहीर होता है सुवा की धूप लेने से फंगस, इंफेक्शन, खुजली, एसकीन संबंदी कई रोगदूर होते हैं साथ ही इससे शरीर को विटामिन डीप राप्त होता है जो हड़ियो और एसकीन के लिए लावकारी होता है दोस्तों आपको हम बता रहे थे बीना मेकप के सुंदर कैसे देखे यदि आपको विडियो अच्छा लगा तो विडियो को लाइक कर दीजी और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो अपली चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर देश कर देता कि अगले विडियो कोनेट के किसन आपको मिलते रहेगा थाइंक्यू दोस्तों राधे राधे दोस्तों